दोस्तों नमस्कार, आइए आज मैं आपको एक प्रश्न लेकर के आया हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बोर्ड पर कि six x plus one by two plus one equal लिखा हुआ seven x minus three by three को हल करना है, ठीक है ना। ये हमारे कमेंट बॉक्स में आया था, व्हाट्सएप पर बच्चे ने किए थे ये प्रश्न को, सर आप बता दीजिए। चलिए इसी को हम हल करते हैं। यहाँ लिखा हुआ six x plus one by two plus one equal seven x minus three by three को हल करना है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या दोस्तों, इसको हम लिख लेते हैं एक बार, ठीक है ना। देखिए लिखना क्या है, एक बार ज़रा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इसको हम लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ कहने का मतलब हुआ कि six x plus one by कितना हो जाएगा टू प्लस कितना हो जाएगा भाई वन, और वन के नीचे क्वेश्चन तो कितना बोलेंगे एक बोल सकते हैं, ठीक है। बराबर कितना हो जाएगा seven x minus three by कितना थ्री हो गया, ठीक है ना। यहाँ एक लिखे अथवा ना लिखे उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको सोल्व करेंगे क्या हो जाएगा, देखिए टू और वन का अगर एलसीएम लेंगे, मतलब दो और एक का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास दो आ जाएगा। दो से दो अगर डिवाइड कर देंगे तो कट जाएगा, तो यहाँ कितना आ जाएगा भाई हमारे पास सिक्स एक्स प्लस वन हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि दो से दो में हमने भागा किया तो कट गया तो ये बच गया है। प्लस यहाँ क्या करना, अगर एक से भागा दो में दें तो दो आ जाएगा, ऊपर गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, बराबर से यहाँ हो जाएगा सेवन एक्स माइनस, इसको हम लोग कहते हैं क्या तिर्यक गुना कहते हैं, क्या कहते हैं भाई तिर्यक गुना, या तो इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। चलिए तो इसको करते हैं तो कितना हो जाएगा छोतिया, यहाँ बोलेंगे अठारह एक्स हो जाएगा, प्लस में है यहाँ पर हो जाएगा कितना तीन एक कम तीन हो जाएगा, प्लस में तीन दूना कितना हो जाएगा भाई छः हो जाएगा, ठीक है। अब बराबर में करेंगे तो सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह एक्स माइनस तीन दूना छः। एक जाति वाले को हम एक साइड कर लेंगे और अलग जाति वाले को अलग साइड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ अठारह एक्स लिखा हुआ है, ये प्लस में है, इधर आकर क्या हो जाएगा भाई माइनस में हो जाएगा, यहाँ पर चौदह एक्स बराबर से बोलेंगे। अगर इसको हम ऐड कर ले, पहले यहाँ लिख देते हैं माइनस में सिक्स हो जाएगा, छः तीन कितना नौ, तो यहाँ अगर हो जाएगा माइनस में नौ हो जाएगा। अब इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा चार एक्स बराबर से नौ छः पंद्रह, पंद्रह हो जाएगा, लेकिन माइनस में रहेगा इसलिए बोलेगा एक्स बराबर से कितना तो माइनस पंद्रह बटा बोलेंगे चार। तो दोस्तों इस प्रश्न का क्या हो गया, ये आंसर हो गया।